पाउफुल स्मार्टफून फॉर्गेमिंग के लिए तो यागर आप हाड़कूर गेमिंग करना जाते हो यह लिए यह वीदिटेश पैश लिए तो यार आज मैं को डाउज पाइब स्मार्टफुन पताओं को जो कि गेमिंग के लिए बहुत दगड़े होने वाले हैं जादे समय आप नी करते बात करते हैं नम्बू फाट की बात करूं नम्बू फाइब यार मैंने रखा नौचानी स्मार्टफुन मैं बात करूं सैंसिंग लेक्सी एफिटी टू की तो अगर इस स्मार्टफुन की बात करूं सबसे पहले इसका लुक एंड इसका डिजाइन आपको बहुत ही ज्यादा पसंद आने वाला है इसके कलर वगरा भी बहुत ही प्यारे देखने को मिलते हैं आपको बहुत ही पसंद आएंगे प्लस मैं आपको बता देना चाहता इसके दिस्पले को टीव यह अपर मेल जातीतों सेमसंग के फूं की खाशेत होती है इनके डिस्पले क्वाइशी क्वालटी बहुत उची होती हैं लॉंग पैंडी लाफ मेल जाते हैं इनивать जो प्रायविक स्टेम होता है एपको स्मार्टफूं सथिस्प्रशूं के और प्रेडिंशितन की बात को आपको अंड्रएट 11 देखने को मल जाएगा तीन वेड में स्मार्ट्वून देखने को मिलता है 6GB & 8GB RAM के साथ देखने को मल जाएगा और जो स्टोरीज वीरिणेट है वह आपको डिफरेंट देखने को मिल जाते है आपको 4500 mh की बैटरी देखने को मिल जाती है 25 वोड का आपको फास चार्जर मिल जाएगा प्लस यार मेन स्पेसिफिकेशन तो मैंने आपको बता दिये सामसेंग गलैक्सी एफिफिटी टू के फून नया लॉंच हुआ है प्लस बहुत ही ज्यादा सही है स्पेसिफिफिकेशन के अकॉर्डिग देखा जाए तो आपको बहुत ही ज्यादा तगडा मेल जाता अगर आपको कै करने अच्छा डिजाइन चाहिए अच्छे कलर चाहिए मतलब अगर आपको एक फुल लोड़ेड लाइक स्मार्टफून चाहिए तो सैमसेंग लैक्सी एफिफ्टी टू आपके लिए पॉफट डील हो जगता अगर आपने अभी तक नहीं चैगूड किया था एक पर आप चै अग守 लियागने तक देखनी को मिल जाता है इसको नंबर फो पर रखने का सिर्फ यह रीजन है पर नहीं अगर पर देखनी को मिलते है यह वह आपको स्मार्टफून तक के बज़र तक देखने को मिल जाता है दो कलर में देखने को मिलता है अगर आपको ये कलर पसंद आते हैं तो आप इस स्मार्टफून की और जा सकते हो आपको स्नाप्ट्राइगन 865 प्रसेसर देखने को मिल जाता है जो कि बहुत ही जगादा तगड़ाया पर अगर आपने हा डूल सेल्फी देखने को मिल जाती है 32 MP प्लस 8 MP लेकिन आपको सेल्फी में 4K option नहीं मिलता आपको 1080p ही देखने को मिलता है आपको 4200 mh की बैटरी देखने को मिल जाती है प्लस आपको 65W का fast charger देखने को मिल जाता है प्राइज मैंने आपको पहले भी बता दिया जो 6GB वेड़ आपको 35,000 के पजड़ में अप्राक्स देखने को मिल जाता है अगर आपने 12GB तक भी जाना है तो भी आप जा सकते हो लेकिन उसका प्राइज इंक्रीज हो जाएगा तो यार मेन स्पेसिफिकेशन मैंने बता दिया आपको Realme X50 Pro के तो भी अगर आपको Realme लगरो आपके लिए ये स्मार्टफून परफेक्ट डील हो जेगा अगर आपका पजड़ 35,000 है तो आपके लिए परफेक्ट डील हो सकता है Realme X50 Pro आप इस स्मार्टफून के और जा सक स्मार्टफून देखने को मिल जाता है तो भी अगर आप एपल लवर हो तो आप इस स्मार्टफून के और जा सकते हो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि स्मार्टफून में एक मानिस पांट देखने को मिलता है मानिस पांट सिर्फिस की बैटरी है तो भी अगर आप गेम करने हैं आप इजली नॉबली कर सकते हैं आपको आई पे 67 वाटर एंडस्ट रेजिस्टन रेटिंग मिल जाकर तो वाटर प्रूप स्मार्फोन अगर पानी तरा गिर भी जाता है तो कोई भी प्रावब्लम इशू आपको नहीं आने वाला यह तीन वीड में देखने को मिलता इसके स्टोरेज वेरियंट आपको तीन देखने को मिलते हैं 64 GB स्टोरेज 128 GB स्टोरेज 256 GB स्टोरेज मैं आपको कहना जाता हूँ अगर आपने आइफोन SE की और जाना है आपने मीनिमम 128 GB स्टोरेज की और जाना ही जाना है ठीक है जो कि आपके लॉंग टेम बिड़ काम आ आपको कह रहा हूँ तो आगे बात करते है तो अभी मैंने आप को I-p Anfang SE के बारे में व्यागी बता दिया आगे बात करते है Number two की नबर टू की बात करूं नबर टू पर यार मैंने रखाया MI10T को तो सबसे पहले पर मैं आपको पता देना चाहता हूं कि आपको 5G स्मार्टफून देखने को मिल जाता है ये दो कर्स में देखने को मिलता है दोनों कलर इसको बहुत ही जादा सूट करते हैं दोनों में से जो भी आप लेना जाते हैं आपको ऐसे विल्कुल भी नहीं कहने वाला कि आप ब्लैक कलर में ले लो या सिर्वर कर में ले लो दोनों कलर इसको बहुत ही जादा सूट करते हैं ये दो बेड़ में देखने को मलता है 6GP RAM के साथ एंड 8GP RAM के साथ आपको पर साथ सर बहुत ही जादा तगरा मिल जाता है जो कि Snapdragon 865 देखने को मिलती लेकिन इसमें आपको IPS LCD देखने को मिल जाती है जो कि 144 refresh rate के साथ देखने को मिलती है तो display quality भी तगरा होने बाला है और आपको Gorilla Glass 5 की production भी देखने को मिल जाती है ट्रिपल camera मिल जाता है जिस पर आप 8K वीडियो शूट कर सकते हो आपको ट्वंटी मेरा पक्सल के साथ सेल्फी देखने को मिल जाती है लेकिन आपको सेल्फी में फोर के option नहीं देखने को मिलता अभी बात करते है बैटरी की तो आपको 5000 थार्जर देखने को मिल जाते है आप इस smartphone के और जा सकते हो because आपको पूरा loaded मिल जाता है मतलब अगर आप ने गेमिंग भी कर नहीं है camera के according smartphone चाहिए slim and stylish design चाहिए कल रूगरा भी अगर आपको matter करते हैं आप सभी के लिए और अगर आप मैं लवर हो आगे बात करते हैं number one की number one की बात करूं नो बात पर यार मैंने रखा IQ 003 को तो सबसे पहले बई मैं आपको यह चीज़ बता देना चाहता हूं कि यह smartphone तीन वेर्ड में देखने को में बनता है तो यह अभी मैंने आपको top five smartphone बता दे जो कि आप 35,000 के बिगर में ले सकते हो अभी बात करते हैं इन में से कौन सा लेना जाए तो बही अगर मैं आपकी जगा होता मैं जाता Samsung Galaxy A52 को सबसे पहले वो नया लाउंच वर्स के colors का design लूप बहुत ब्यार है Super AMOLED display मिल जाती है, long pantry life मिल जाती है प्लस जो privacy system होता है Samsung के phones का वो बहुत ही ज़्यादा अपर होता है अगर आपको waterproof smartphone देखने को मिल जाता है यार 30-35,000 के बज़र देख में आपको waterproof smartphone मिल जाना है वो भी Samsung के आउसे non-channel smartphone मिल जाना है वो सच्च में एक चीज़े matter करती है तो अगर आपने जाना है Samsung Galaxy A52 आप जासकते हो लिंक वगारा मैंने प्रवाइड किया लेकिन अगर आपने IQ 003 के हो जाना है बहुत तगड़ा है अगर आपने MI10T के हो जाना है अगर आपके मेरी दोडोरेट चलेगए या वीडू करताना कमेट करताना शेक खरताना दोस्तों हो की दोस्तों को बेदाना उनके पीख्यात अट के चाने को ये सिक्सक्राब कर दे लिए लिख अन site पे करले फॉलोओ लिंक भगे यहां को Production भॉक में देखनें को मैं जया, भी में ते नाटक्तак वीडियो में यहनु वीडियो के साथ, टेंक यू है को,yl छा पीनुंटा गालch अरे है ज़ाता है।